हेई गाईज एम फैज एनी वाचिन टेक्निकली गेमर और इन इस वीडियो एम गूंग टेशो यूर टॉप 5 ग्राफिक्स कार्ड अंडर 5000 रूपीज फॉर बजट गेमर तो बिना किसी बखवास के शुरू करते हैं दोस्तों इस लिस्ट मेंने जित्ते भी ग्राफिक्स कार्ड बताया है वह सब 720 पिक्सल रिजोलूशन में गेमिंग करने के लिए है विद मेडियम और लो ग्राफिक्स इसमें आप 1080 पिक्सल में गेमिंग नहीं कर सकते विकॉज यह कैजूल गेमिंग के लिए है तो अगर आ के लिए है तो इस लिस्ट में जो नंबर फिफ पोजिशन पर ग्राफिक कार्ड आता है वह है एन्वीडिया का जीटी 630 जीबी ऑफ वी रैम एंडेडियर 3 मेमोरी दोस्तों इस ग्राफिक कार्ड में आपको 96 क्यूडा को जेकने मिलते हैं एन्वीडिया के तरफ से 700 ग्रा ग्राफिक कार्ड के प्राइस जो निकल के आती है वह है 2975 रोपीज यह आपको मिल जाएगा Amazon Flipkart eBay कहीं भी आपको आराम से देखने को मिल जाएगा यापकी जो स्टॉक है वह आपको आपको आमेशा खाली रहती है यह कि इसे जादा कोई लोग खरीते नहीं है यह एक्दम लोग फिक ग्राफिक कार्ड जोस्तों नंबर फोर पर बढ़ते हैं नंबर फोर पर आता है वह है AMD का ATI Radeon HD 6450 2GB DDR3 मेमोरी दोस्तों यह ग्राफिक कार्ड AMD के तरफ से आता है यहाप आपको देखने को मिलता है 625 MHz का इंची क्लॉक स्पीड 2GB of DDR3 मेमोरी 1.066 GB per second memory क्लॉक स्पीड दोस्तों इसमें आपको उपन जेल देखने को मिलता है 4.3 का दूस्तों काफी अच्छा गाफिक काड़ है अगर आपको खरीदने का आपकी बजट PC के लिए अगर पास चारज भी कि रैम है और मिनिमम स्पेक से तो आप इसे खरीच सकते लेकिन अगर आप इसे 2444 रूपीज यह भी आपको Amazon पे या फिर eBay पे आराम से देखने को मिल जाता है दोस्तों आपको नेक्स ग्राफिक काड़े हमारा इस लिस्ट में वह है एंविडिया का GT 710 with DDR3 रैम दोस्तों GT 710 काफी सारे यूजर्स यूजर्स करते हैं क्योंकि जिनका पीछी में तरा स्प इसने को मिलते हैं अपने इंविडिया के तरफ से 954 बेस्ट मिल जाता है मेगा हर्स की स्पीड के साथ 1.8 GB पर सकेंड मेंबरी क्लॉक के स्पीड है इसमें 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 को 4.5 ओपन जील का भी सपोर्ट मिल जाता है और इस ग्राफिक काड़े वह है 3129 रुपी एक्दम म सब्सक्राइब कर सकते हैं मिनिमंम एडिटिंग भी कर सकते हैं मिनिमम फोटोशॉप भी यूज़ कर सकते ग्राफिक डिजान में सौटर में आपके काम आएगा और थोड़ी बताफ गीमिंग भी टिक टाउक कर सकते हैं लेकिन आपसमें हाई गेम जैसे कि विचर 3 सही है अगर आपको 5000 के अंदर ही खरीजना है तो मैं आपको बलूँगा कि आप 730 को खरीजिए क्योंकि इसमें आप 384 को सब्सक्राइब कर सकते हैं इसमें भी आप मिनिममम गेमिंग कर सकते हैं इसमें गेमिंग नहीं कर सकते हैं इसमें जीटीफाइब भी खेल सकते हैं लेकिन आपको मिनिममम 25-30 एक देखने को मिल जाएंगे 4.4 ओपन जीर दोस्तों इस ग्राफिक काड के प्राइज है वह है 4820 रूपीज या पर आपको मिल जाएगा Amazon पे सकते हैं और काफी सारे अलग अलग गेम है जस्पास 3 भी है लेकिन आपको जस्पास 2 खेलना होगा जस्पास 3 की जाफिक ज्यदा है तो आपको वह बहुत सारे फ्रेंस जब देखने को मिल जाते हैं लेकिन आप जस्पास 2 घेलेंगे तो आपको बराबर आप 720P में आरांस तो इन्जॉइ कर सकते हैं विट मीडियों और लो ग्राफिक्स दूस्तों यह तो हो गए हमारे चाले ग्राफिक कार्ड वोग मिनिमम 6,000 रूपीज रहीत लेकिन जूझ नमबर वन ग्राफिक कार्ड उस बार में भी बताने वाला हुआ और दूस्तों जूझ नमबर वन ग्रा पीजिए बिल्कुल खेल सकते इसमें आपको अच्छा सपोर्ट मेल जाता है 384 कुछ का 4000 वेस्ट लॉग मेघार्स की स्पीड मिल जाती है ओफ 4.5 ओपन जील का पी सपोर्ट मेल जाता है दोस्तों इसमें आपको इतने अच्छे फीचर मिलेगी उसके प्राइब जाता है आप प्राइब जाता है आपको लेकिन अगर आपको खेलना है तो आप इसके सब्सक्राइब जाता है तो आप थोड़ा सा इसके तरफ देख सकते है क्योंकि एक अच्छी चीज देखने को मिल जाती है मार्केट में इसके प्राइस थोड़ी ऊपर निची हो सकती है तो आप पहले मार्केट जाए उसका प्राइस जाके चेक किए बाद में आप कोई ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर से से खरी जिए यह ग्राफिक काड में फोजी उसकरता है और अभी जाप गेंपले देख रहे व साधरन ग्राफिक कार वो भी मिनिममम स्टे नहीं सकता लिए ग्राफिक कार जो GT 1080 हो काफी अच्छा है इस कामली में है तो इस इंजोई दिस वीडियो दें दोंट फगेट तो लाइक इस वीडियो शेर तो आल यूर फ्रेंस और सब्सक्राब तो मैं चैनल पर देले गेमिं content and also follow me on instagram and twitter link in the description thank you guys this is Faiz and you just saw technically gamer thanks for watching have a nice day